Hello and welcome to divine connection. कैसे हैं आप सब लोग? मेरे पास अक्सर ये सवाल आता है कि जो भी टेक्निक आप बताते हो एलओए में अपने स्पेसिफिक पर्सन को manifest करने के लिए, क्या ये टेक्निक 100% काम करती है? तो मैं आपको बता दूँ कि यस, जो भी टेक्निक आपको बताई जाती है वो 100% काम करती है। बहुत सारे लोगों ने इसके रिजल्ट्स भी देखे हैं, बहुत सारी सक्सेस स्टोरीज आपने पढ़ी सुनी होंगी। तो अगर ये किसी पर काम नहीं करती तो इसका मतलब ये नहीं है कि टेक्निक में कोई गड़बड़ी है। टेक्निक 100% रिजल्ट देती है। अब इसी से मिलता जुलता क्वेश्चन जो मेरे पास कई बार आया है कि ये जो टेक्निक आप बता रहे हो, कोई भी टेक्निक हो, चाहे मैं आपको क्लीम मंत्र का आ, बता दूं या फिर फोटो मैनिफेस्टेशन टेक्निक बता दूं या हो पोनो पोनो प्रेयर बता दूं, कोई भी टेक्निक बता दूं अपने स्पेसिफिक पर्सन को manifest करने के लिए, तो सवाल आपके दिमाग में ये आता है कि क्या इस टेक्निक को करने के बाद मेरा जो पार्टनर है, मेरा एक्स है, मेरा स्पेसिफिक पर्सन है, 100% मेरे पास लौट कर आएगा। तो ये एक आ, सवाल मेरे पास आया था और मैंने उनको बोला था कि मैं एक वीडियो बनाऊंगी इस टॉपिक पर और उसमें पूरी तरीके से क्लियर करूंगी कि क्या चीज़ है, और आप फिर खुद डिसाइड कीजिए इस पूरे वीडियो को देखने के बाद कि आपका पर्सन आपके पास लौट कर आएगा या नहीं। सवाल आपके अंदर ही छुपा हुआ है। बात कर लेते हैं, जान लेते हैं कुछ पॉइंट्स। कोशिश करूंगी बहुत डिटेल में बहुत अच्छी तरीके से आपको समझाने की, ताकि अगली बार अगर आपके दिमाग में ये क्वेश्चन आए कि ये जो मैं कर रहा हूँ, कर रही हूँ, जो भी टेक्निक लगा रही हूँ, क्या इससे मेरा पर्सन मेरे पास लौट कर आएगा? अगर ये सवाल आपके दिमाग में आता है ना, तो इसका जवाब भी आप ही के अंदर मिलेगा। कुछ पॉइंट समझते हैं। देखिए, एक होता है कर्मा। हर इंसान का आपस में एक कर्म बंधन है, जो भी इंसान आपके साथ जुड़ा हुआ है। बहुत सारे लोग हो सकता है इस पर विश्वास करें ना करें, पर मैं इस पर विश्वास करती हूँ। और ये जो वीडियो मैं बना रही हूँ ना, इसमें मैं अपना पॉइंट ऑफ व्यू आपको दूंगी। हो सकता है कुछ लोग एग्री करें मेरी बात से, हो सकता है कुछ लोग एग्री ना करें, पर जो मैं सोचती हूँ, समझती हूँ इस बारे में, वो मैं आपको क्लियर कट समझाने की कोशिश करूँगी। ये भीड़ भरी दुनिया में, इतनी बड़ी दुनिया है, इतनी बड़ी आबादी है, हम कुछ लोगों से ही क्यों मिलते हैं? कुछ ही ऐसे खास लोग क्यों होते हैं जो हमसे जुड़े होते हैं?
हमारे माँ बाप, हमारे दोस्त, हमारे भाई बहन, हर किसी से हमारा एक कर्म बंधन होता है, एक कर्मा बैगेज होता है, कर्मा पे बैक करते हैं हम एक दूसरे के साथ। अब कर्मा जो है वो ज़रूरी नहीं है ख़राब है, अच्छा बुरा दोनों ही तरीके का कर्मा हम पे बैक करते हैं। अब क्योंकि बात यहाँ पर पार्टनर की हो रही है, आपके स्पेसिफिक पर्सन की हो रही है, तो मैं उसी को लेकर चलूँगी। इतनी बड़ी दुनिया में आपको वही एक इंसान क्यों मिलता है जिसके साथ आपको स्पेशल फील होता है, जिसको देखने के बाद आपको लगता है कि बस यही है? इतनी सारी दुनिया में किसी और के साथ क्यों नहीं आपको वैसा फील हुआ जैसा आपको अपने पर्सन के साथ फील होता है? कभी सोचा है आपने क्या है ऐसा खास? कुछ तो होगा ना कि एक पुल सा फील होता है, कितना भी कोशिश कर लो उसको अपने दिमाग से निकालने की, वो इंसान दिमाग से नहीं जाता, आपके दिल से नहीं जाता। क्यों मैं उस इंसान के साथ ही जुड़ा? तो ये सारी चीज़ें आपके कर्मों पर डिपेंड करती है और मैं मानती हूँ कि कोई ना कोई पास्ट कनेक्शन आपका होता है जब आप किसी इंसान से इस तरीके से मिलते हैं, जब आपको लगता है कि बस यही है वो, एक ऐसा कनेक्शन जिससे आप छूट नहीं पाते। तो ये आपके कर्म कर्म होते हैं कि आपका उस इंसान के साथ एक कर्म बंधन है, अच्छा है बुरा है, जो भी है, जो भी आपको रिश्ते में मिल रहा है वो उस कर्मों की वजह से आपके साथ जुड़ा हुआ है। तो एक ये रीज़न हो गया कि इस वजह से वो इंसान आपसे जुड़ा हुआ है। अब क्योंकि वो आपसे अलग है, सेपरेट है, इसीलिए आप टेक्निक लगा रहे हैं। अब जब वो आएगा तो डिपेंड करता है कि क्या कर कार्मिक आपका अभी बचा हुआ है रिलेशन, क्या कर्मा आपका बचा हुआ है। डिपेंड वो आपका सोलमेट है, डिपेंड वो आपका कार्मिक पार्टनर है, किस तरीके का आपका रिलेशनशिप है। अगर जो भी आपके कर्म बंधन थे वो सारे हट गए, मतलब अब सारा पेबैक कर लिया, तो हो सकता है वो इंसान चला गया हो आपकी लाइफ से पूरी तरीके से और आपकी लाइफ में ना आए। तो ये एक पॉइंट होता है, इस पॉइंट को लेना बहुत ज़रूरी है। बहुत सारे लोग डिस्कस नहीं करेंगे, लेकिन मैं बहुत क्लियर कट आपको समझाऊंगी कि ये चीज़ होती है। तो इस चीज़ को आप अपने दिमाग में रखिएगा कि अगर इस उस इंसान के साथ अभी भी मेरा कुछ बकाया है तो वो इंसान मेरी लाइफ में लौट कर ज़रूर आएगा। Point number one. Point number two क्या है? पॉइंट नंबर टू ये है कि कुदरत क्या करती है या यूनिवर्स क्या करती है, प्रकृति क्या करती है। प्रकृति दो ऐसे समान लोगों को जिनकी चाहत समान है, उनको आपस में मिलाने का काम करती है।
एक अलग से एक आपको एग्जाम्पल देती हूँ। मान लीजिए कोई इंसान है, अपनी एक प्रॉपर्टी को बेचना चाहता है, राइट? तो वो चाहता है कि उसकी प्रॉपर्टी बिक जाए, और एक इंसान है जो उसी टाइप की प्रॉपर्टी को खरीदना चाहता है। तो कुदरत क्या करेगी, उन दोनों को आपस में मिलाने का काम करेगी। मैं चाहती हूँ कि मेरी ज़िंदगी में एक ऐसा इंसान आए, मैंने इमेजिन किया, मैंने सोचा उसमें ये ये क्वालिटीज़ होनी चाहिए, और जो मुझ में क्वालिटीज़ हैं वो एक इंसान चाहता है अपनी, अपने लाइफ पार्टनर में। तो कुदरत क्या करेगी, हम दोनों को मिलाने का काम करेगी। यानी एक दूसरे की चाहत का सम्मान करते हुए कुदरत आपस में उन दो लोगों को मिलाने का काम करती है। इस तरीके से हम मिल जाते हैं। तो ये दूसरा पॉइंट है। अगर आप किसी के लिए manifest कर रहे हैं और दिल से manifest कर रहे हैं, अगर वो इंसान भी सेम फीलिंग रखता है आपके लिए, वो भी आपसे प्यार करता है, वो किसी और को manifest नहीं कर रहा है, ऐसा भी हो सकता है क्योंकि गॉड ने, यूनिवर्स ने हमको फ्री विल दी हुई है। हर इंसान अपने लिए अपने हिसाब से चाह सकता है, सोच सकता है। तो अगर आप किसी इंसान को manifest कर रहे हैं, चाहते हैं कि वो आपके जीवन में आ जाए, तो ज़रूरी है कि उस इंसान की चाहत आपसे अलग ना हो। ऐसा ना हो कि वो इंसान किसी और के सपने देख रहा है, किसी और को manifest कर रहा है। उस इंसान के दिल में भी कहीं ना कहीं आपके लिए वो सेम फीलिंग होनी चाहिए। जब ऐसा हो जाता है तो कुदरत हर कोशिश करती है आप दोनों को मिलाने के लिए। पॉइंट नंबर टू हो गया ये। तो ये दोनों चीज़ें, इन दोनों चीज़ों को समझना ज़रूरी है। ये दोनों पॉइंट अगर मिलते हैं तो आप डेफिनेटली अपने पार्टनर को manifest कर लेंगे। अब आता है तीसरा और सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट। आपने वो डायलॉग सुना होगा ना, किसी चीज़ को अगर हम शिद्दत से चाहते हैं ना तो पूरी कायनात आपको उससे मिलाने में लग जाती है। तो अब ज़रूरत क्या है? शिद्दत की। तो आज खुद से सवाल करना कि जिसको आप manifest कर रहे हो, जिसके लिए आप सवाल कर रहे हो, जिसके लिए आप वीडियोस देखते हो, जिसके बारे में आप दिन रात सोचते हो, कितनी शिद्दत से चाहते हो उसको। शिद्दत का मतलब कितना प्यार है, कितना विश्वास है, कितना भरोसा है, कितनी जिद है उसको पाने में। अगर वो शिद्दत आपकी आपकी प्योर है, इंटेंशन आपका प्योर है, चाहत आपकी भरपूर है, विश्वास है आपको कि यस वो इंसान सिर्फ और सिर्फ मेरा है, तब जाके प्रकृति, कुदरत, यूनिवर्स, ये कायनात आपको उससे मिलाने में लग जाएगी। वो पूरी कोशिश करेगी कि आप उसको manifest कर ले, पर ज़रूरी है कि आप वो शिद्दत दिखाएं। और वो शिद्दत ऐसे कैसे दिखेगी?
क्योंकि आपको खुद विश्वास नहीं होता कि वो इंसान मेरा है। अगर आपको ये विश्वास है कि ही और शी इज़ माइन, मेरा है वो, मेरे लिए इस दुनिया में आया है वो, यूनिवर्स ने उसको मेरे लिए बनाया है, मेरे प्यार में वो ताकत है, मेरा इंटेंशन इतना प्योर है, इतनी शिद्दत से मैं उसको चाहता हूँ, इतनी शिद्दत से मैं उसको चाहती हूँ कि हर हाल में वो इंसान मेरी ज़िंदगी में आएगा। अगर ये आपके अंदर है ना, तो कभी भी आपके मन में ये सवाल ही नहीं आएगा कि वो इंसान मेरे पास आएगा कि नहीं, क्योंकि आप उसको फील करेंगे वो इंसान तो मेरे पास है। अगर मुझे उससे प्यार है, अगर मुझे अपने प्यार पर विश्वास है ना, तो वो इंसान मेरे पास है। आप उसको हर वक्त अपने आसपास फील करेंगे। आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी मांगने की, क्योंकि आप मांगते हो, यूनिवर्स मुझे वो दे दो, मैं ये टेक्निक लगाती हूँ, ये टेक्निक लगा रहा हूँ, मुझे मेरा पार्टनर मिल जाए। क्यों? क्योंकि आप ये विश्वास नहीं कर पा रहे हैं कि वो इंसान तो ऑलरेडी आपके पास है, ऑलरेडी आपके, आपका जो प्यार है वो आपके पास है। जब आप ये फीलिंग रखते हैं और बोलते हैं यूनिवर्स को कि यस, मैं तो जी रहा हूँ उस पल को जिस वक्त मेरा पार्टनर मेरे साथ है, मेरा पर्सन मेरे साथ है। आप यूनिवर्स को थैंक यू बोलते हैं, थैंक यू यूनिवर्स उस पलों के लिए जब मैं उससे मिला, थैंक यू यूनिवर्स उस इंसान को मेरे लिए बनाने के लिए, थैंक यू यूनिवर्स मेरे दिल में उसके लिए वो प्यार जगाने के लिए, वो फीलिंग जगाने के लिए, thank you universe same feeling same intention उस इंसान के दिल में मेरे लिए जगाने के लिए, thank you, thank you, thank you so much मेरे इस रिश्ते के लिए। जब आप थैंक्स बोलते हैं यूनिवर्स को, आपका अंग अंग थैंक्स बोलता है, तब आपके मन में एक बार भी डाउट नहीं आता, एक सवाल नहीं आएगा कि वो पर्सन मुझे मिल जाएगा कि नहीं मिल जाएगा। ये होती है शिद्दत। और जब आप ये शिद्दत दिखाते हैं ना, ये तो बाकी के दो पॉइंट्स ना बिल्कुल मिट जाते हैं, क्योंकि यूनिवर्स देखता है कि यस, ये इंसान जिस तरीके से फील करता है, जिस तरीके से उस इंसान को चाहता है ना, ये इंसान उसी का है। तो ये शिद्दत अगर आप दिखाते हैं, ऑलरेडी फील करते हैं कि जो इंसान के लिए मैं मांग रहा हूँ, वो मांग नहीं रहा हूँ मैं, मैं उसको अपने पास रखने के लिए या अपने पास मिलने के लिए थैंकफुल, थैंकफुल हूँ यूनिवर्स का, देन यूनिवर्स आपको बोलती है तथास्तु, और तब जाके आप उस इंसान को 100% manifest कर लेते हैं। तो आज ये सवाल ना खुद से पूछना कि कितनी शिद्दत से आपने उस इंसान को चाहा है। इस वीडियो को देखने के बाद खुद ही आपको ये जवाब मिलेगा कि आप उस इंसान को 100% manifest कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। आई थिंक मैंने बहुत अच्छे से समझाया है और कोशिश की है आपके डाउट्स को क्लियर करने की। So thank you so much for watching my video. Bye.